उन्नाव गैंगरे पिडिता के पिता की हिरासत में मोत के मामले में दिल्ली की 30 हजारी कोट ने 4 मार्च को फैसला सुनाएगी आपको बतादे कि पूर्विधायक कुलदीप सिंग सेंगर समेट 11 लोग इस हत्या के मामले के आरूपी है पूर्विधायक सेंगर को उन्नाव रेप केस मामले की सजा सुनाई गई है आपको बतादे कि पूर्विधायक के भाई अतुल सिंग पर उन्नाव गैंगरेस पिडिता के पिता को मार्पिट करने और मुकदमा वापिस का दवाव बनाने का आरूप था आरूपे अतुल सिंग ने अपने गुर्गों के साथ पिडिता के गाउं पहुंचकर इस घटना को उन्चाम दिया था इसके बाद विदायक पक्ष की तरफ से टिंकुल सिंग ने मारपीट और आम्स एक्ट में मुकत्मा लिखवा कर पिडिता के पिता को ही जेल भीजवा दिया गया था 4 जून 2017 को माखी थाना शेतर के गाउं से किशोरी के गाउं के शुभम और उसके साथी कानपूर के चौबे पूर निवासी अवदेश तीवारी अगवा कर ले गई थी पिडिता की माने माखी थाने में तहरीव दी जिसमें विदाय कुलदीप सिंग सेंगर पर पडोस की एक महिला के जरिये बहाने से बुला कर रेप करने और इसके बाद उसके गुर्गो द्वारा गैंग रेप करने का आरोप लगाया पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज नहीं की, 11 जून 2017 को पिडिता ने अदालत की शरण ली, कोट के यादेश पर अफदेश तीवारी, शुभम तीवारी वो अन्य के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया, लेकिन इसमें विधाय कुलदीब सिंग और आरोपी महिला का नाम नहीं थ किया वज़ा रही है? क्या भी वाद है कुपारा हो गुए? मेरे लट्टी भी बदाया किया खाने में विधाया खाने में विधाया खाने में विधाया को प्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेयर और सब्सक्राइब करें थान्यवारी J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Rajgharana And the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden By J.B.D. Banquets Enterprise